तो स्वागत करते हैं आपके अपने यूट्यूब चैनल में। जनवरी 2024 की छह बड़ी भर्तियां लेके आ गए, महिलाओं को विशेष रूप से छूट मिलेगा। जी हाँ दोस्तों, बहुत ही बड़ी भर्ती निकल के यहाँ पे आ गई है, जिसमें देखिए और बहुत सारी वैकेंसी के बारे में किसी को पता भी नहीं है। तो अगर आप भी जनवरी 2024 में नौकरी पाना चाहते हैं तो यहाँ पे छः बड़ी भर्ती आज के वैकेंसी का अपडेट लेके आ गए हैं। यहाँ पे योग्यता केवल आठवीं, दसवीं, बारहवीं पास है। ऑल ओवर इंडिया, भारत के किसी भी राज्य से वीडियो देख रहे हैं आप इन फॉर्म के लिए अप्लाई कर पाएंगे। वेतन चालीस हज़ार रुपये से लेकर यहाँ पे पंचानवे हज़ार रुपये तक वेतन मिलने वाला है। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पे देखिए महिला बाल विकास हो गया, पोस्ट ऑफिस हो गया, इसके साथ यहाँ पे आपका देखिए शिक्षा विभाग की टीचर की वैकेंसी निकल के आ गई है, बिजली विभाग की तरफ से वैकेंसी है, बहुत सारे डिपार्टमेंट की वैकेंसी आपके लेके आ गए हैं। बहुत ही बड़ी भर्ती है, तो आप इस वीडियो को जरूर देखिएगा। बहुत सारे बच्चों का सपना होता है कि अपने राज्य में ही नौकरी पा जाए, तो अलग-अलग राज्यों की वैकेंसी है और ऑल ओवर इंडिया के लोग इसके लिए आवेदन कर पाएंगे। तो कंप्लीट इन्फॉर्मेशन आपको देने वाले हैं। अगर आप भी 2024 के जनवरी के महीने में एक अच्छी से नौकरी लेना चाहते हैं तो आपके लिए बहुत ही बड़ा मौका निकल के आ गया। दोस्तों वीडियो में आगे बढ़े उससे पहले नीचे आप कमेंट करके अपने राज्य का नाम लिख दिया करें, ताकि आपके राज्य का भी latest government job vacancy का अपडेट सबसे पहले आपके पास पहुंचे, क्योंकि अलग-अलग राज्यों में देखिए अलग-अलग वैकेंसी निकल के आती रहती है। तो उसका रेगुलर अपडेट पाने के लिए आप नीचे कमेंट करके अपने राज्य का नाम जरूर लिखिएगा। और वीडियो अगर आपके काम की लगे तो वीडियो को जरूर लाइक करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद बेल नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिए, क्योंकि यहाँ पे मैं आपके लिए रोजाना government job vacancy का अपडेट लेके आता रहता हूँ। तो चलिए दोस्तों, मैं आपको बताता हूँ कि यहाँ पे जनवरी 2024 की कौन-कौन सी छः बड़ी भर्तियाँ लेके आए हैं। ऑफिशियल वेबसाइट के लिंक भी आपको बताने वाले हैं, अप्लाई कैसे करना है वो भी बताएंगे, तो बिल्कुल भी वीडियो को स्किप मत करिएगा। चलिए कंप्लीट डिटेल यहाँ पे दे देते हैं। दोस्तों जो सबसे पहली हमारी वैकेंसी यहाँ पे निकल के आई है, देखिए बिजली विभाग इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट की तरफ से बड़ी भर्ती निकल के आ गई साल 2024 की। अगर आपको बिजली विभाग में वैकेंसी चाहिए, नौकरी चाहिए, तो आपके लिए बहुत ही बड़ा मौका है। योग्यता की बात करें तो यहाँ पे योग्यता केवल ही केवल दसवीं यानी टेंथ पास रखा गया है। और यहाँ पे देखिए कोई भी एग्जाम आपको नहीं देना है, सीधी भर्ती है। फॉर्म भरने का फीस भी बिल्कुल फ्री है, कोई भी नहीं जानता इस भर्ती के बारे में भी। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कंप्लीट डिटेल ओपन होकर आ गया है बिजली विभाग रिक्रूटमेंट 2024 से। यहाँ पे आपके इसका ऑनलाइन अप्लाई हो गया है शुरू। इसके साथ यहाँ पे योग्यता की बात करें तो यहाँ पे पढ़ सकते हैं candidate tenth pass, ITI pass, degree pass, diploma in engineering can apply. इनमें से कोई भी आपके पास एक डिग्री है तो आप इसके लिए आवेदन कर पाएंगे। यहाँ पे देखिए दोस्तों नंबर ऑफ वैकेंसी बताया गया है कि 246 पदों की बड़ी भर्ती है, जिसमें ITI apprentice, graduate apprentice, diploma apprentice की वैकेंसी है। इसके साथ एप्लीकेशन मोड यहाँ पे ऑनलाइन माध्यम से ही फॉर्म आपको अप्लाई करना है। इसके साथ यहाँ पे आप देख सकते हैं स्टार्टिंग डेट बताया गया ग्यारह जनवरी 2024 से लेकर 25 जनवरी 2024 तक आप इसके लिए आवेदन कर पाएंगे। यहाँ पे आप देख सकते हैं कंप्लीट डिटेल ओपन होकर आ गया। सैलरी के लिए आपको ऑफिशियल नोटिफिकेशन देखना पड़ेगा, हैज़ पर अप्रेंटिस रूल पे आधार पे आपको नौकरी यहाँ पे जो सैलरी है वो दी जाएगी। इसके साथ यहाँ पे आपका एज लिमिट 18 साल से लेकर 38 साल का रखा गया है। सिलेक्शन प्रोसेस की बात करें तो केवल मेरिट बेस होने वाला, कोई भी आपको रिटन एग्जाम नहीं देना है। आप यहाँ पे पढ़ सकते हैं no exam. Application fees form भरने का फीस बिल्कुल फ्री है, फ्री में आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। इसके साथ यहाँ पे आप देख सकते हैं दोस्तों आपके लिए job लोकेशन बताया गया महाराष्ट्र में आपकी पोस्टिंग रहेगी। ऑल ओवर इंडिया के लोग इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। किसी भी राज्य से वीडियो देख रहे हैं फॉर्म आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। ऑफिशियल वेबसाइट का लिंक दे दिया गया W W dot Mahagenco dot in. आप इस वेबसाइट से जाके ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। चलिए मैं आपको दूसरी वैकेंसी यहाँ पे बताता हूँ कि हमारी अगली वैकेंसी कौन सी डिपार्टमेंट से निकल के आई है। दोस्तों हमारी जो अगली वैकेंसी यहाँ पे निकल के आई गई है दोस्तों सीआरपीएफ की सीधी भर्ती निकल के आ गई है 2024 की, जिसमें कि आपको कोई भी एग्जाम यहाँ पे भी नहीं देना है। देखिए बहुत सारी ऐसी वैकेंसी है जिसमें कि बिना परीक्षा के नौकरी होता है, तो यहाँ पे आप सभी लोगों के लिए बहुत ही बड़ा मौका यहाँ पे आप पढ़ सकते हैं। नो एग्जाम सीधी भर्ती कांस्टेबल के लिए वैकेंसी निकाला गया है, जिसमें आपको एक महीने में यहाँ पे उनहत्तर हज़ार से ज़्यादा वेतन मिलेगा। फ्री में आप इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। योग्यता भी केवल दसवीं पास यहाँ पे रखा गया। ऑल ओवर इंडिया के लिए ये भी वैकेंसी यहाँ पे आप देख सकते हैं, कंप्लीट डिटेल है। सीआरपीएफ रिक्रूटमेंट 2024 से अप्लाई ऑनलाइन फॉर पोस्ट 2024। योग्यता की बात करें तो candidate tenth pass can apply, यानी अगर आप कम से कम कक्षा दसवीं पास हो तो आप इसके लिए एलिजिबल होंगे आवेदन करने के लिए। नंबर ऑफ वैकेंसी की बात करें तो यहाँ पे देखिए बताया गया कि एक सौ उनहत्तर पदों की बड़ी भर्ती है, जिसमें आपका देखिए कांस्टेबल मेल यानी लड़कों के लिए वैकेंसी तिरासी निकल के आ गई है। कांस्टेबल फीमेल लड़कियों के लिए यहाँ पे छियासी वैकेंसी है। इसके साथ एप्लीकेशन का मोड यहाँ पे ऑनलाइन माध्यम से ही फॉर्म को आपको अप्लाई करना है दोस्तों, जो कि बहुत ही बड़ी बात है। और यहाँ पे स्टार्टिंग डेट 16 जनवरी से लेकर 15 फरवरी 2024 तक रखा गया है, जो कि एक अच्छा खासा एक महीने का आपको देखिए टाइम दिया जा रहा है फॉर्म को अप्लाई करने के लिए। इसके साथ यहाँ पे आप नीचे आएंगे तो देखिए आपका सैलरी इक्कीस हज़ार सात सौ रुपया से लेकर उनहत्तर हज़ार सौ रुपया पर मंथ आपको सैलरी यहाँ पे दिया जा रहा है। एज लिमिट अठारह साल से लेकर यहाँ पे तेईस साल तक का एज लिमिट रखा गया है। सिलेक्शन प्रोसेस स्पोर्ट ट्रायल होगा, फिजिकल टेस्ट होगा, मेडिकल टेस्ट होगा, नो रिटन एग्जाम, कोई भी आपको रिटन एग्जाम यहाँ पे नहीं देना। Application fees general OBC EWS वालों को सौ रुपया फॉर्म भरने का फीस देना, जबकि एससी एसटी कैंडिडेट को फॉर्म भरने का फीस नहीं देना। फ्री में आप इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। पेमेंट करने का मेथड यहाँ पे ऑनलाइन माध्यम से पेमेंट आपको करना है। इसके साथ यहाँ पे job location all over India के लिए भर्ती है। किसी भी राज्य से वीडियो देख रहे हैं फॉर्म आप इसका अप्लाई कर सकते हैं। ऑफिशियल वेबसाइट की लिंक दे दिया गया recruitment dot C R P F dot G O V dot in. आप इस वेबसाइट से जाके ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। चलिए मैं आपको अगली वैकेंसी यहाँ पे बताता हूँ कि हमारी अगली वैकेंसी कौन से डिपार्टमेंट से निकल के आई है। दोस्तों जो हमारी अगली वैकेंसी यहाँ पे निकल के आ गई है, महिला बाल विकास की तरफ से बड़ी भर्ती है 2024 की। इसमें आपको ऑनलाइन अप्लाई करना है। वेतन आपको एक महीने में संतानवे हज़ार रुपया पर मंथ आपको सैलरी यहाँ पे मिलने वाली है। एज लिमिट की बात करें तो इक्कीस साल से लेकर अड़तीस साल तक का एज लिमिट रखा गया है। बहुत ही बड़ा मौका है, महिला पुरुष तो दोनों लोग इसके लिए आवेदन कर पाएंगे। यहाँ पे आप देख सकते हैं कंप्लीट डिटेल ओपन होकर आ गया है। महिला एवं बाल विकास recruitment 2024 apply online for post 2024 से। सबसे पहले यहाँ पे योग्यता की बात करें तो कैंडिडेट ग्रेजुएशन can apply, यानी अगर आपके पास कोई भी ग्रेजुएशन की डिग्री है तो आप इसके लिए एलिजिबल होंगे आवेदन करने के लिए। आप यहाँ पे इस चीज़ को देख भी सकते हैं। इसके साथ दोस्तों बात करें नंबर ऑफ वैकेंसी की तो यहाँ पे उनचास पदों की बड़ी भर्ती है। Child development officer C D P O post की वैकेंसी निकल के आ गई, जिस पोस्ट के लिए बहुत सारे लोग यहाँ पे इंतजार करते हैं कि कब तक वैकेंसी निकल के आएगी। तो सी डी पी ओ की यहाँ पे वैकेंसी निकल के आ गई फोर्टी नाइन उनचास पदों की। इसके साथ एप्लीकेशन मोड ऑनलाइन माध्यम से फॉर्म को भरना है। स्टार्टिंग डेट बताया गया है उन्नीस दिसंबर से लेकर अट्ठारह जनवरी और लास्ट डेट यहाँ पे बीस जनवरी 2024।
तक आप इसके लिए फॉर्म का जो फीस है वो पेमेंट कर सकते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं कंप्लीट डिटेल आपके सामने ओपन होकर आ गया। सैलरी यहाँ पे बहुत ही अच्छा दिया जा रहा है। यहाँ पे आप देख सकते हैं सैलरी एक महीने में बाईस हज़ार रुपये से लेके संतानवे हज़ार रुपये तक वेतन दिया जा रहा है, जो कि बहुत ही अच्छा खासा वेतन यहाँ पे मिल रहा है। इसके साथ दोस्तों एज लिमिट इक्कीस साल से लेकर अड़तीस साल तक का एज लिमिट यहाँ पे रखा गया है और यहाँ पे सिलेक्शन प्रोसेस रिटन एग्जामिनेशन के माध्यम से आपको नौकरी लेना पड़ेगा। एप्लीकेशन फ़ीस की बात कर ले तो general O B E W S वालों को दो सौ संतानवे रुपया देना है, जबकि S C S T O B C और ई एम ओ सी के लिए एक सौ संतानवे रुपया देना है। बी पी एल और पी डब्ल्यू डी वालों को सैंतालीस रुपया फॉर्म भरने का फीस देना है। दोस्तों अलग अलग कैटेगरी वाइज फीस यहाँ पे बांट दिया गया है। इसके साथ यहाँ पे आप देख सकते हैं आपके सामने job लोकेशन आसाम है। ऑफिशियल वेबसाइट का लिंक दिया गया A P S E dot N I C dot in. आप इस वेबसाइट से जाके ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। चलिए मैं आपको अगली वैकेंसी के बारे में यहाँ पे बताता हूँ कि अगली वैकेंसी कौन से डिपार्टमेंट से निकल के आई है। दोस्तों जो अगली वैकेंसी हमारी यहाँ पे निकल के आ गई, देखिए रेलवे विभाग की तरफ से सीधी भर्ती है। योग्यता केवल यहाँ पे दसवीं पास रखा गया। नंबर ऑफ वैकेंसी सोलह सौ छियालीस पदों की वैकेंसी है। लगभग यहाँ पे सत्रह सौ पदों की वैकेंसी निकल के आ गई है। कोई भी नहीं जानता इन भर्ती के बारे में। इसके साथ आपको बता दें कि यहाँ पे आपको कोई भी एग्जाम नहीं देना, ऑनलाइन अप्लाई करना है। यहाँ पे आप देख सकते हैं कंप्लीट डिटेल ओपन होके आ गया है। रेलवे रिक्रूटमेंट दो हज़ार चौबीस अप्लाई ऑनलाइन फॉर पोस्ट दो हज़ार चौबीस। इसके साथ सबसे पहले बात कर ले योग्यता की, तो यहाँ पे सबसे पहले आपकी योग्यता बताया गया candidate tenth pass, I T I pass can apply, यानी कम से कम अगर आपका अच्छा दसवीं पास हो तो आप इसके लिए एलिजिबल हैं आवेदन करने के लिए। नंबर ऑफ वैकेंसी सोलह सौ छियालीस पदों की वैकेंसी है। अप्रेंटिस पोस्ट की भर्ती निकल के आ चुकी है। अप्लीकेशन का मोड ऑनलाइन माध्यम से फॉर्म को भरना है। स्टार्टिंग डेट बताया गया है कि दस जनवरी से लेकर दस फरवरी दो हज़ार चौबीस तक आवेदन कर पाएंगे। इसके साथ दोस्तों सैलरी हैज़ पर अप्रेंटिस रूल के आधार पर सैलरी आपको दी जाएगी। एज लिमिट यहाँ पे पंद्रह साल से लेकर चौबीस साल तक का एज लिमिट रखा गया है, जिसमें से कि महिलाओं को छूट मिलेगा। महिलाओं को फॉर्म भरने का कोई भी फीस नहीं देना, फ्री में आवेदन इसके लिए कर सकते हैं। सिलेक्शन प्रोसेस मेरिट बेस होने वाला, कोई भी एग्जाम आपको यहाँ पे रिटर्न नहीं देना है। अप्लीकेशन फ़ीस की बात करें तो यहाँ पे सभी कैंडिडेट को सौ रुपये फॉर्म भरने का फ़ीस देना है और एस सी एस टी महिलाओं को, पी डब्ल्यू डी वालों को फॉर्म भरने का फ़ीस नहीं देना। फ्री में आवेदन आप इसके लिए कर सकते हैं। पेमेंट करने का मेथड भी ऑनलाइन रहने वाला है। इसके साथ दोस्तों यहाँ पे आपका देखिए job location all over India के लिए आवेदन कर सकते हैं। ऑफिशियल वेबसाइट की लिंक है R R C Jaipur dot in. आप इस वेबसाइट से आवेदन कर सकते हैं। अप्लाई करने के सभी वैकेंसी के डिटेल आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, उस पर ओके करके भी आप छः वैकेंसी के लिए आवेदन कर पाएंगे। चलिए आपको बताते हैं किस वेबसाइट से जाके आपको इसके लिए आवेदन करना है। दोस्तों आवेदन करने के लिए आपको हमारे इस वेबसाइट पे चले आना है। आपको गूगल पे टाइप करना है W W dot go vacancy dot in. जी हाँ दोस्तों, जैसे ही आप गूगल पे ये वैकेंसी का डिटेल टाइप करेंगे आपके सामने पूरा वेबसाइट ओपन होकर आ जाएगा। यहाँ पे आपको छः वैकेंसी की डिटेल देखने को मिल जाएगा। वैसे भी अप्लाई करने का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन मैंने दे दिया, उस पर ओके करके आप अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपको अपने राज्य में नौकरी चाहिए तो नीचे कमेंट करके आप अपने राज्य का नाम लिख सकते हैं और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिएगा रोजाना अपडेट पाने के लिए। धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद, जय भारत।